दोस्तों स्वागत है आप सभी को हमारे channel day to day update में। आज इस वीडियो में बिहार में निकलने जा रही वैकेंसी यानी बिहार के अपकमिंग वैकेंसीज के बारे में अपडेट देने वाला हूं। और यहाँ पे देख सकते हैं टोटल पोस्ट मैंने काउंट करके लिखा हुआ है आठ हज़ार सात सौ सोलह पोस्ट है, जो कि तीन पदों पर यानी तीन प्रकार के पदों पर होने जा रही है। किस किस विभाग में होगी उसके बारे में हम आगे डिटेल में बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले पोस्ट का नाम जान लीजिए। सबसे पहला जो पोस्ट है वो कार्यपालक सहायक का है यानी एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट का, आठ हज़ार तीन सौ छियासी पोस्ट पर ये बम्पर बहाली होने जा रही है बिहार में। ओके, और अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश का चौहत्तर पोस्ट है और साथ ही साथ इंजीनियर का दो सौ छप्पन पोस्ट है। किस विभाग में ये सभी बहालियाँ होने वाली है इसके बारे में हम आगे बात कर रहे हैं। और साथ ही साथ यहाँ पे आपको बतला दूँ, ये जो वैकेंसी के बारे में आपको बात कर रहा हूँ इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जल्द ही निकलने की उम्मीद है। ओके, इसके रिगार्डिंग जो अपडेट है हिंदुस्तान के न्यूज़पेपर में प्रोवाइड कराया गया है आज के डेट में, मीन्स अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस के डेट में। सबसे पहले इसके बारे में बात करेंगे, इसके बाद में एक दो और न्यूज़ पेपर का कटिंग है उससे भी हम देख लेंगे। ओके, देखिए बताया गया है बिहार में दस हज़ार पदों पर जल्द होगी बहाली। और यहाँ पे हिंदुस्तान जॉब वाला जो सेक्शन है क्या मेंशन है हाईलाइट्स करके इसे हम देख लेते हैं। पहले बताया गया है बिहार में जल्द बम्पर बहाली होने वाली है, लगभग दस हज़ार विभिन्न पदों पर बहाली होगी। पंचायती राज विभाग में आठ हज़ार तीन सौ छियासी कार्यपालक सहायक संविदा पर रखे जाएंगे। इसका प्रस्ताव तैयार हो चुका है, इस पर कैबिनेट की मुहर जल्द लग सकती है। वहीं इस विभाग में करीब एक हज़ार तकनीकी सहायक बहाल होंगे। वहीं बिहार लोक सेवा आयोग बी पी एस सी नगर विकास एवं आवास विभाग दो सौ छप्पन पदों पर बहाली करने जा रहा है। दूसरी ओर शराबबंदी कानून के तहत लंबित मामलों की तेजी से निपटारे के लिए चौहत्तर अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश के पद सृजित किए गए हैं। तो ये यहाँ पे शॉर्ट या फिर बोल लीजिए ब्रीफ इन्फॉर्मेशन रहा इस वैकेंसी के रिगार्डिंग। और यहाँ पे एक हज़ार तकनीकी सहायक भी यानी टेक्निकल असिस्टेंट का भी बहाली होगा, जिसे मैंने यहाँ पे काउंट करके नहीं लिखा हुआ है थंबनेल में, ठीक है। तो उसे कीजिएगा तो यहाँ पे नौ हज़ार सात सौ सोलह टोटल पोस्ट हो जाएगा। ओके, देखिए आगे बात करते हैं। बताया गया आठ हज़ार तीन सौ छियासी कार्यपालक सहायक संविदा पर रखे जाएंगे। और यहाँ पे ये पोस्ट होता है कार्यपालक सहायक का, जिस पर जो दसवीं पास कैंडिडेट हैं वो भी आवेदन कर सकते हैं। थोड़ा सा यहाँ पे टाइपिंग का स्पीड होना चाहिए हिंदी और अंग्रेजी में, बस यही इसमें मांगा जाता है क्वालिफिकेशन। और ये जो सभी डिस्ट्रिक्ट होता है वहाँ पे निकाला जाता है वैकेंसी, और डिस्ट्रिक्ट के जो कार्यालय होता है वहीं पे उसी के आसपास में जो है टाइपिंग का टेस्ट लिया जाता है और डायरेक्टली यहाँ पे ज्वाइनिंग करा लिया जाता है संविदा के आधार पर, यानी कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस ये जॉब होता है, ठीक है। तो इसके बारे में अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ लीजिएगा, ज़्यादा डिटेल में हम बात नहीं करेंगे। आठ हज़ार तीन सौ छियासी कार्यपालक सहायक संविदा पर रखे जाएंगे, ये है अपडेट। साथ ही साथ बताया गया है कि एक सौ सत्तर करोड़ अतिरिक्त खर्च होंगे इस प्रस्ताव को लागू होने पर। हर साल सत्तर हज़ार मानदेय मिलता है, अभी सत्तर हज़ार एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट का यहाँ पे जो है सैलरी मिलता है। ओके, और साथ ही साथ यहाँ पे देखिए बताया गया विशेष कोर्ट चौहत्तर अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश के पद सृजित। शराबबंदी कानून के तहत लंबित मामलों को तेजी से निपटारे के लिए जल्द ही विशेष न्यायालय का गठन किया जाएगा। इसके लिए जरूरी चौहत्तर अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश के पदों का सृजन किया गया है। दो लाख से ज़्यादा लंबित मुकदमे के निपटारे के लिए पिछले दिनों पटना उच्च न्यायालय द्वारा इसके सृजन की स्वीकृति देते हुए सरकार से अनुशंसा की गई थी। सामान्य प्रशासन विभाग के मुताबिक चौहत्तर अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश के पदों के सृजन के पश्चात तेरह पॉइंट करोड़ वार्षिक व्यय होगा। ये पद गैर योजना मद में अस्थायी रूप से सृजित किए गए हैं। तो ये कुछ अपडेट है। मैंने कार्यपालक सहायक के बारे में अभी बात किया, फिर यहाँ पे साथ में साथ यहाँ पे चौहत्तर अपर जो जिला एवं सत्र न्यायाधीश है उनके बारे में बात किया। अगले यहाँ पे हम बात कर लेते हैं। देखिए बताया गया बीपीएससी दो सौ छप्पन इंजीनियरों की करेगी नियुक्ति, जो मैंने ब्रीफ इन्फॉर्मेशन में बताया था आपको। लिखा गया है कि बीपीएससी यानी बिहार लोक सेवा आयोग जल्द नगर विकास एवं आवास विभाग में दो सौ छप्पन पद के लिए विज्ञापन निकालेगा, यानी जो विभाग का नाम है नगर विकास एवं आवास विभाग बिहार। ओके, इन दिनों विभागों से आयोग को रिक्त पदों की सूची प्राप्त हो गई है। प्राप्त सूची के अनुसार सिविल के लिए एक सौ बानवे, मैकेनिकल के लिए एक सौ बासठ और इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के लिए दो पद पर नियुक्ति होगी। यहाँ पे कैटेगरी वाइज डिटेल दे दिया गया है। आयोग परीक्षा नियंत्रक सह संयुक्त सचिव अमरेंद्र कुमार ने बताया कि दोनों विभागों के लिए 2020 में विज्ञापन जारी किया जाएगा। छात्रों को आवेदन करने का 20 दिन से अधिक का समय दिया जाएगा। पूरी प्रक्रिया ऑनलाइन होगी। इसमें बिहार सरकार के रोस्टर के तहत आवेदन लिया जाएगा, यानी जो कैटेगरी वाइज रोस्टर होता है उस रोस्टर बिंदु की तरह जो है यहाँ पे आवेदन लिया जाएगा, कैटेगरी का वैकेंसीज निकाला जाएगा। विज्ञापन निकालने के बाद कोशिश की जाएगी कि छात्रों की परीक्षा मार्च और अप्रैल के बीच में लिया जाए, यानी मार्च और अप्रैल के बीच में वैकेंसीज का एग्जामिनेशन भी ले लिया जाएगा। तो ये कुछ अपडेट है, डिटेल में पढ़ने के लिए वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कि जिला अधिकारी 10 दिनों में करें तकनीकी सहायकों की भर्ती। जो पिछले टेक्निकल असिस्टेंट की सहायक टेक्निकल असिस्टेंट की जो भर्ती लंबित है उसे जो है आदेश दिया गया है कि सभी जिला अधिकारी जो है उसे यहाँ पे जल्द से जल्द भर लें, जो भी वैकेंसीज अभी लंबित है उसे पूरा कर लें। तो ये कुछ अपडेट है आज के अपकमिंग वैकेंसीज का, मतलब कि जो कि 2020 के शुरुआत में ही निकलने की ज़्यादा उम्मीद है। और बारी बारी से सभी विभाग का निकलेगा, ज़रूरी नहीं है कि सभी जो मैंने आपको अपडेट यहाँ पे दिया है इन सब का एक ही दिन में निकल जाए, ऐसा कुछ नहीं है। हो सकता है बारी बारी से यहाँ पे निकले। सबसे पहले कार्यपालक सहायक की निकलने की उम्मीद है, फिर यहाँ पे नगर सहायक एवं आवास विभाग में, और फिर यहाँ पे अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश। तो ये सभी वैकेंसीज का अपडेट है। बस इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम, thanks for watching.